Healthy wealthy, healthy wealthy.
Hello friends and very good morning. आप सभी का स्वागत है हमारे शो Healthy Wealthy में और मैं हूं अंजू निर्वाण और आपकी हेल्थ से जुड़ी तमाम बातों को लेकर एक बार फिर हाजिर हूं।
Healthy wealthy.
दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि बुखार के साथ खांसी, सिरदर्द, गले में खराश और नाक बंद जैसी प्रॉब्लम ने इन दिनों सबको घेरा हुआ है। हॉस्पिटल्स में पहुंचने वाले ज्यादातर पेशेंट viral fever के हैं। रात में ठंडक का एहसास होता है और दिन में धूप लगती है, जिसकी वजह से वायरस एक्टिव हो जाते हैं। अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति को जानते हैं जिसे दो तीन दिन से ज़्यादा बुखार है तो कोशिश करें उससे दूर रहने की। और अगर आपको दो तीन दिन से ज़्यादा बुखार हो चुका है तो आपको ज़रूरत है डॉक्टर की सलाह की। और अब जब डॉक्टर का जिक्र आ ही गया है तो चलते हैं हमारे हेल्थ एक्सपर्ट के पास और जानते हैं उनसे viral fever में बचने के क्या हैं तरीके।
ये वायरल इन्फेक्शन एक तरह का कीटाणु है जो जिस तरह बैक्टीरिया होते हैं, फंगल होते हैं, ये बॉडी को अटैक कर देता है और उसके बाद इन्फेक्शन होने के बाद डिफरेंट तरह के symptoms आने शुरू हो जाते हैं, जैसे कि बुखार है, जिस्म टूटना है, घुटनों में दर्द होना, जोड़ों के अंदर दर्द होना और कई बार खांसी, ज़ुकाम, बॉडी एक्स के साथ अलावा खून की उल्टी वगैरह भी हो सकती है। ये बुखार जनरली तीन से चार दिन के करीब रहता है। जिस वक्त ये बुखार काफ़ी तेज़ हो जाता है उस वक्त सांस की दिक्कत और पेशाब में जलन वगैरह भी हो सकती है। बुखार टूटने के चार से पाँच दिन बाद जब जो जो डिफरेंस स्टेज जिसे कहते हैं, उस स्टेज के अंदर बॉडी के अंदर जो कण होते हैं जिसे प्लेटलेट काउंट कहते हैं, वो धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाता है। और इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती ज़रूरत होती है कि पेशेंट को पेशेंट के अंदर पानी की मात्रा बिल्कुल कम नहीं होनी चाहिए। जितना ज़्यादा से ज़्यादा पानी पेशेंट अपने आप कंज्यूम करे वो उसके लिए बेटर रहता है। तो कोशिश ये होनी चाहिए कि कम से कम एक से डेढ़ लीटर पानी या पानी की तरह और जिस तरह जूसेस हैं, सूप्स हैं, उनकी मात्रा बढ़ाई जाए और डिहाइड्रेशन किसी फॉर्म में भी बॉडी को ना होने दें। लेकिन किसी कारणवश जैसे अगर उल्टियाँ लगी हैं, बुखार तेज़ है और ये मात्रा पूरी नहीं ले जा रहे हैं, तो ये बेटर रहेगा कि हॉस्पिटलाइज किया जाए इस तरह के मरीज़ों को और इनको इंट्रावीनसली फ्लूइड दिया जाए ताकि डिहाइड्रेशन ना हो। लेकिन कोई भी ऐसा फूड जिसकी वजह से हम ये कह सकें कि ये इन्फेक्शन नहीं होगा या इन्फेक्शन को रोका जा सकता है, ऐसी कोई भी फूड नहीं है, ऐसा कोई भी फल फ्रूट नहीं है जिसकी वजह से ये कह के इस इन्फेक्शन को कंट्रोल किया जा सके। बाकी खाने पीने का ये है कि जो भी मरीज़ अपने आप नॉर्मल डाइट कंज्यूम कर सके उसको वो ले लेनी चाहिए।
इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है जिससे हम ये बता सकें कि वायरल इन्फेक्शन किसी और चीज़ से है या नहीं है। जिस पेशेंट को बुखार हो जाता है, बुखार इतना तेज़ होता है कि नॉर्मल एक्टिविटी करना पॉसिबल नहीं है। इसमें कोशिश यही करनी चाहिए कि कम से कम पाँच से छः दिन आदमी को पूरा Rest करना चाहिए, क्योंकि वायरल इन्फेक्शन होने से जो बॉडी एक्स हो रही हैं, जो मसल पेन हो रही हैं, ये चीज़ें जो हैं ये बढ़ सकती हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि ये पेशेंट बिल्कुल आराम।